नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका फिर स्वागत है। आज हम बात करेंगे NECK HUMP यानी KYPHOSIS, जिसे आम बोलचाल की भाषा में KUBAD कहते हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे मोटापा, रोज़मर्रा के काम, सही पोस्चर में ना बैठना, पढ़ना, कंप्यूटर देखना, गलत ढंग से मोबाइल देखना, रीडिंग, गलत ढंग से लेटना या चलना और कमज़ोर मांसपेशियों का होना एक कॉमन फैक्टर है। कुछ लोगों को जकड़न या दर्द हो सकता है। बी ट्वेल्व, विटामिन, कैल्शियम या मसल्स वीकनेस की वजह से भी यह समस्या हो सकती है। अगर यह प्रॉब्लम मसल्स वीकनेस की वजह से है तो आप इसे पोस्चर को ठीक रखने से तथा मसल स्ट्रेंथन की एक्सरसाइज से ठीक कर सकते हैं। यह प्रॉब्लम ठीक हो सकती है, परंतु रातों रात ठीक नहीं होगी। खुद को ठीक करने में काफ़ी समय लग सकता है, महीनों भी। इन एक्सरसाइज को उन्हीं लोगों को नहीं करनी चाहिए जिन्हें कोई प्रॉब्लम है, बल्कि उन्हें भी करनी चाहिए जिन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ताकि आगे उन्हें कोई प्रॉब्लम ना आए। इनमें कुछ टाइट मसल्स हैं जिन्हें हम स्ट्रेच करेंगे और कुछ वीक मसल्स हैं जिन्हें हम स्ट्रेंथन करेंगे। इन्हें आप रोज़ 10 मिनट सुबह या शाम को या दोनों टाइम भी कर सकते हैं। बचपन में बच्चों को टोकते थे कि गलत ढंग से मत बैठो, बैक बैंड करके मत लेटो, तकिया ऊंचा मत लो। छोटी छोटी चीज़ें होती थी परंतु ध्यान नहीं देते थे। अब भी संभल जाओ, कुछ छोटी छोटी एक्सरसाइज हैं जो रेगुलर करनी है, वरना जैसे जैसे समय बढ़ता जाएगा प्रॉब्लम बढ़ती जाएगी। अभी 10 मिनट निकालो या लाइफ टाइम प्रॉब्लम को फेस करते रहो, चॉइस आपकी है। तो देखते हैं वो कौन कौन सी एक्सरसाइज हैं जिन्हें करने से आप इस NECK HUMP की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको वज्रासन में बैठना है, हाथ थाई पे रखने हैं, शोल्डर को ऊपर की साइड और नेक को नीचे की साइड प्रेस करना है। वन टू टेन काउंट करने हैं। अगर आप वज्रासन में ना बैठ सकें तो क्रॉस लेग करके चेयर पे या खड़े होकर भी इसको एक्सरसाइज को परफॉर्म कर सकते हैं। सेकंड एक्सरसाइज में आपको अपनी एल्बो को मैक्सिमम पीछे की साइड खींचना है, वन टू टेन काउंट करना है। चेस्ट आपने अप रखनी है और बैक स्ट्रेट रखनी है। इसको आप बैठ के चेयर पे भी और या खड़े होके भी परफॉर्म कर सकते हो। और फिर आपको धीरे धीरे इसको छोड़ देना है। थर्ड एक्सरसाइज में आपको चिन टक करनी है। चिन पे हाथ रख के या बगैर चिन के भी आपको हाथ रखे बगैर भी आप पीछे ले जा सकते हैं और वन टू टेन काउंट करके आपको छोड़ना है। शुरू में आप फाइव काउंट कर सकते हैं। बैक आपको स्ट्रेट रखनी है, नेक को पीछे की साइड जाके रोकना है। इस एक्सरसाइज में आपको किसी कॉर्नर पे जाके आपको दोनों हाथ अपने शोल्डर के स्ट्रेट रख के आपको चेस्ट को प्रेस करनी है ताकि पीछे के जो मसल्स हैं जहाँ पर प्रॉब्लम एरिया है वहाँ पर आपके स्ट्रेच आए। यही आप अपनी चौखट पे हाथ रख के भी परफॉर्म कर सकते हैं। सिंगल लेग आगे रख के आपको अपने चेस्ट को प्रेस करना है ताकि आपके बैक के मसल्स पे स्ट्रेच आए। इस एक्सरसाइज में आपको अपने हाथ को वॉल के साथ रखना है, एल्बो आपने वॉल के साथ रखनी है और अपोजिट साइड पे आपने देखना है। इस एक्सरसाइज को आपने फास्ट परफॉर्म नहीं करना, स्लो परफॉर्म करना है। वैसे तो किसी भी एक्सरसाइज को आपने फास्ट परफॉर्म नहीं करना। अगर आप इसे फास्ट परफॉर्म करेंगे तो आपको बिल्कुल स्ट्रेच नहीं आएगा, तो आपको इसको स्लो परफॉर्म करना है।
इसके बाद की एक्सरसाइज आपने रोलर पे लेटना है। आप रोलर की जगह गोल तकिया या फिर टॉवल को भी यूज़ कर सकते हैं। फिर आप उसके ऊपर आराम से लेट जाएं, नेक थोड़ा सा बैक साइड पे गिरने दें और अपने हाथों को पूरा स्ट्रेच करने दें। फिर आप स्ट्रेच कुछ सेकंड रुकने के बाद आप अपने हाथों को ऊपर ले आ सकते हैं और फिर अपनी एल्बो को नीचे और ऊपर कर सकते हैं। आपके अपर बैक के मसल्स में पूरा स्ट्रेच आएगा। And feel the stretch. अब अपनी एल्बो को आप ऊपर और नीचे की साइड प्रेस करके रखेंगे, ऊपर की साइड और नीचे की साइड। ये भी आपको करीब टेन टाइम्स करना है। ओवर स्ट्रेच आपने किसी भी पोज के अंदर नहीं करना है। अब हम लोग कुछ योगा के पोजेस करेंगे। योगा पोजेस में सबसे पहले है कैट स्टांस, लुक अप और आपको शोल्डर को पूरी तरह से प्रेस करना है। आपको जहाँ पर प्रॉब्लम एरिया है आपको प्रेस उधर ही करना है, प्रेशर उधर ही रखना है, नेक नीचे पूरा नहीं लेके जाना है आपने। स्टार्टिंग में धीरे धीरे अगर आप परफॉर्म करेंगे उसके बाद आप कर सकते हैं। सेकंड पोज है कोबरा पोज। इसके अंदर अपनी एल्बो को आपने अपनी बॉडी के साथ रखना है, पूरा ऊपर नहीं जाना है, चेस्ट अप रखनी है एंड लुक बैक स्लोली। जहाँ पर आपका नेक एरिया है वहाँ पर आपको परफॉर्म कर, प्रेस करना है। किसी भी पोज को आपने कम से कम पाँच बार करना है। ओवर स्ट्रेच लगे तो आप रेस्ट करें। यह है कैमल पोज। इसमें भी आपको माइंड अपने अपर पोर्शन पे ही रखना है और वहीं पे प्रेस करके रखना है। हर पोज के आपको कम से कम पाँच। इसमें सिंगल लेग अपोजिट साइड और अपोजिट साइड के जो हाथ हैं वो उठाना है वन बाय वन, और अपना माइंड आपको ऊपर के मसल्स पे ही रखना है। ये सारे योगा पोज काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं और चीज़ों के लिए भी, परंतु आज हम लोग सिर्फ नेक हम के लिए ही कर रहे हैं। ये है आपका टेबल। इसके अंदर आपको शोल्डर पूरा स्ट्रेच होगा आपका, पैर आप बेंड करके भी रख सकते हैं और सीधे भी कर सकते हैं। माइंड आपको अपर शोल्डर के मसल्स पे ही रखना है। एंड लास्ट पोज है आपका, इसमें आपको चिन के नीचे हाथ रखना है, एल्बो आगे की साइड रखनी है और आराम से इसी पोज में लेटना है। इन एक्सरसाइज को करने के बाद आपको अपने नेक हम में काफ़ी सुधार आएगा। कुछ और वीडियोस, कुछ और पोजेस भी हम लोग बताएंगे आने वाले टाइम में। तब तक आप इन्हीं पोजेस को करते रहें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें ताकि कुछ समाज का भी भला हो। धन्यवाद।